हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं Bhupen Koch, आप लोगों का जूलॉजी टीचर। तो कैसे हो आप लोग? तो मैं फिर से आप लोगों के साथ एक वीडियो लेक्चर के थ्रू जुड़ चुका हूं और ये वीडियो लेक्चर बनाने के पीछे मेरा एक ही मकसद है, खाली आप लोग जो ये chapter eight that is the human health and disease, ये जो चैप्टर पढ़ रहे हो आप लोग, तो इस चैप्टर का आप लोग का जो NCERT का जितना भी टेक्स्ट है वो सारा आप लोग समझ जाओ। तो ऐसा करने से क्या होगा, जो आप लोग नीट एग्जामिनेशन देने जाओगे या फिर जब क्वेश्चन प्रैक्टिस करोगे नीट के लिए, तो आप लोगों का NCERT से अगर कोई भी क्वेश्चन आ जाए तो लाइन बाय लाइन आप लोगों का क्या हो जाएगा, वो क्लियर हो जाएगा, ठीक है ना। तो बच्चों चलो ठीक है, फिर इस चैप्टर को हम लोग समझने की कोशिश करते हैं यहाँ पर। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर देखने की कोशिश करेंगे कि इस चैप्टर में आप लोगों का एक्चुअली जो है क्वेश्चंस कितने आ सकते हैं नीट में, ठीक है ना। तो अगर हम देखें तो इस चैप्टर को यहाँ पर जो है पांच टॉपिक में बांट के रखा हुआ है, ठीक है ना। तो सबसे पहला जो टॉपिक आपका यहाँ पर है कॉमन डिजीजेस इन ह्यूमंस। तो ये जो कॉमन डिजीजेस इन ह्यूमंस ये कौन से होंगे, अब हमको यहाँ पर देखना है कॉमन डिजीजेस इन ह्यूमंस में, जैसे कि आप लोग को पता हो कि वायरस से बहुत सारे डिजीजेस होते हैं, है कि नहीं बच्चे। जैसे कि आप लोग देखिए पोलियो वायरस से आपका क्या होता है, वहाँ पर पोलियो होता है, या फिर आप लोग देखिए कि जो एचआईवी का वायरस है उससे आपका, जैसे कि एचआईवी का वायरस हो गया उससे क्या होता है, आपका एड्स होता है, ठीक है ना। तो इस पार्ट से और जो ये इम्यूनिटी वाला पार्ट है, ओके, तो इम्यूनिटी में हम लोग क्या क्या पढ़ेंगे, जैसे कि इनेट इम्यूनिटी पढ़ेंगे हम लोग, एक्वायर्ड इम्यूनिटी हम लोग यहाँ पर पढ़ेंगे, फिर हम लोग यहाँ पर पढ़ेंगे कि जो आपका पैसिव इम्यूनिटी क्या होता है, active इम्यूनिटी क्या होता है। तो यहाँ से आप लोगों का जो नीट में है एक क्वेश्चन बन सकता है। और नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पर डिस्कस करें जैसे कि एड्स, तो एड्स के बारे में आप लोगों को डिटेल में पढ़ना है। एड्स का इन्फेक्शन कैसे होता है, कौन से वायरस से होता है, उस वायरस का थोड़ा बहुत आप लोगों को स्ट्रक्चर पढ़ना पड़ेगा, मोड ऑफ इन्फेक्शन क्या होता है, एक होस्ट के अंदर उसका लाइफ साइकिल कैसे चलता है, कौन कौन से स्टेजेस होते हैं आपके। Then अगर हम उसको पेशेंट को वहाँ पर ट्रीटमेंट कराने जाए तो कौन कौन से थेरेपी वगैरह देने पड़ेंगे। Then आप लोग का आता है कैंसर, ओके। तो कैंसर में आप लोग को यहाँ पर स्टडी करना पड़ेगा कि कैंसर कितने तरह के होते हैं आपका यहाँ पर, ठीक है ना, या फिर कैंसर होने के कारण क्या-क्या होते हैं, या फिर कैंसर के ट्रीटमेंट में कौन-कौन से ड्रग्स यूज़ किए जाते हैं, कौन-कौन से केमिकल यूज़ किए जाते हैं। तो हम ये सारी चीज़ें यहाँ पर पढ़ेंगे। तो यहाँ से जो आप लोग का ऑन एन एवरेज बनता है एक क्वेश्चन बनता है। और अगर हम यहाँ पर लास्ट का पार्ट अगर हम लोग यहाँ पर देखने की कोशिश करें, that is the drugs and alcohol abuse, okay. तो ड्रग्स और अल्कोहल अब्यूज से आप लोग का बनता है एक क्वेश्चन, ओके। तो टोटल मिला के इस चैप्टर में से आपको जो है तीन क्वेश्चन आ जाएंगे नीट में, ठीक है ना। तो ये तीन क्वेश्चन तो आएंगे ही आएंगे बच्चों। तो हमारे लिए ज़्यादा अच्छा ये होगा कि हम लोग जो है जल्दी जल्दी से इस चैप्टर को NCERT से भी पढ़ना स्टार्ट कर दें। तो फिर हम लोग यहाँ पर स्टार्ट करते हैं बच्चों। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि यहाँ पर इन्होंने पहले ही जो भी पैराग्राफ है या फिर पेज है अपना यहाँ पे क्या लिखा हुआ है इन्होंने। तो आप लोग देखिए, जैसा कि मैंने आप लोगों को मेरे पहले वाले वीडियो लेक्चर में बताया था इसके कि जो अगर आप लोगों ने मेरा पहला वाला वीडियो लेक्चर नहीं देखा है तो मैं डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को जो है लिंक शेयर कर दूंगा, आप लोग वहां से जाके पहले वीडियो लेक्चर देख लेना। ओके, तो स्टार्ट करते हैं। तो हम लोग यहाँ पर जानने की कोशिश करेंगे कि जो हेल्थ है फॉर अ लॉन्ग टाइम, मतलब पुराने ज़माने में जो हेल्थ हुआ करता था उसको क्या कंसिडर किया जाता था, ठीक है ना। तो पहले ज़माने में जो हेल्थ हुआ करता था, जब भी कोई पर्सन बीमार वगैरह पड़ता था, ठीक है ना, या फिर उसको कोई डिजीज़ हो जाता था, तो लोग सोचते थे कि ये जो हुआ है, उनमें एक्चुअली क्या हुआ करता था बच्चों, अंधविश्वासी हुआ करता था। और वो यहाँ पर ये सोच लेते थे कि जो पर्सन है उस पे किसी बुरी आत्मा का साया है, किसी भूत प्रेत का साया है उसके ऊपर, या फिर उसको भगवान हो गया या फिर जो गॉड हो गया उसने आपका क्या किया है, श्रापित कर दिया, उसको कर्स कर दिया है, उसको उसके पापों का या फिर उसके गुनाहों का उसको सजा दिया है, ठीक है ना। तो ऐसा लोग जो है पहले के ज़माने में सोचते थे, अभी हमको उन सब चीज़ों से मतलब नहीं है। लेकिन धीरे धीरे आपका क्या होने लगा, जैसे जैसे मेडिकल साइंस में यहाँ पर आपका एडवांसमेंट होने लगा, तो आपके यहाँ पर एक साइंटिस्ट आए, जिन साइंटिस्ट का आपका यहाँ पर नाम था हिपोक्रेट्स। ओके, तो ये जो हिपोक्रेट्स साइंटिस्ट थे, इन्होंने बताया था जो ह्यूमन बॉडी है इसमें क्या हुआ करता था, आपके अलग अलग चेम्बर्स हुआ करते थे और उन चेम्बर्स में कुछ फ्लूइड्स भरा हुआ करता था। तो उन फ्लूइड्स को उन्होंने नाम दिया ह्यूमर, ठीक है ना, या फिर ह्यूमर्स। ओके, और जो इन्होंने यहाँ पर हाइपोथेसिस दिया था उस हाइपोथेसिस को हम लोग कहते हैं यहाँ पर गुड ह्यूमर हाइपोथेसिस। ओके, तो इस हाइपोथेसिस में उन्होंने एक्चुअली क्या कहा था, तो इस हाइपोथेसिस में उन्होंने कहा था कि जो भी आपका क्या होता है पर्सन होता है, उसके बॉडी में क्या होता है, अलग अलग चेम्बर्स होते हैं, ठीक है ना। और उन्हीं अलग अलग चेम्बर्स में आपके क्या भरे होते हैं, ये जो ह्यूमर्स हैं या फिर जो फ्लूइड है ये भरे होते हैं। और इनमें उन्होंने कहा था कि चार अलग अलग तरह के फ्लूइड कौन कौन से होते हैं, जैसे कि उन्होंने कहा था उसमें से एक ब्लैक बाइल होता है, येलो बाइल होता है, आपका फेलगम होता है, ब्लड होता है। तो ये अलग अलग चीज़ें क्या होती है बॉडी में अलग अलग चेम्बर में भरे होते हैं, ठीक है ना बच्चों, आप लोग समझ पा रहे हो। ओके, फिर उन्होंने ये भी कहा था जो हिपोक्रेट्स, देखिए हिपोक्रेट्स का मानना था, इन्होंने हिपोथेसिस दिया था लोगों को, ठीक है ना, लेकिन बाद में इसको डिस्प्रूव किया गया। कैसे डिस्प्रूव किया गया हम बात करेंगे, ठीक है। तो उन्होंने कहा था ये जो ह्यूमर्स थे, तो ये ह्यूमर्स का जब भी बैलेंस बॉडी में बिगड़ जाता था तो पर्सन को क्या आने लगता था, फीवर आने लगता था, ठीक है ना, या फिर जो उसका पर्सन, या फिर जो उसको हॉट बॉडीड हम लोग कहते थे, या फिर हॉट पर्सनैलिटी कहते थे। तो पहले जिसको फीवर आता था हम कहते थे इसका हॉट पर्सनैलिटी है, अभी हम जानते हैं कि वो आपका क्या है, फीवर आ रखा है पर्सन को, ठीक है ना। अब धीरे धीरे फिर लेटर ऑन और एडवांसमेंट आपका कैसे आते गया हम उसको डिस्कस करेंगे। तो धीरे धीरे देखिए बहुत सारे साइंटिस्ट आए, जैसा कि हमने डिस्कस किया था। एक साइंटिस्ट आप लोग देखिए जो मैंने लेक्चर में भी डिस्कस किया था आप लोगों के साथ, दो साइंटिस्ट आप लोगों के कौन कौन से थे, तो वो साइंटिस्ट का नाम था, एक तो था Louis Pasteur, one scientist was your Louis Pasteur, और दूसरे साइंटिस्ट थे आपके रॉबर्ट कोच।
ठीक है ना स्टूडेंट्स। तो ये जो लुइस पाश्चर थे या फिर जो रॉबर्ट कोच थे, इन दोनों साइंटिस्ट ने आपका क्या कहा था? तो इन दोनों साइंटिस्ट ने कहा था कि ये जो भूत प्रेत के कारण जो लोग मान रहे हैं कि बीमारियां वगैरह होती है, उसको उन्होंने क्या किया था, डिस्प्रूव कर दिया था। तो इन्होंने कहा था कि लोगों में जो भी बीमारियां वगैरह होती हैं वो जर्म्स के कारण होती हैं। Okay, these are because of the germs. तो जर्म्स मतलब कि डिजीज कॉजिंग ऑर्गेनिज्म जो एक पर्सन से दूसरे पर्सन में आपका क्या होती है, ट्रांसमिट होती हैं और जिसके कारण जो बीमारियां वगैरह हैं फैलती हैं। ठीक है स्टूडेंट, यहाँ तक समझ में आया। अब हम आपको बताएंगे कि और भी कैसे जो ये हिपोक्रेट्स का जो आपका जो ये कौन सा था, जो गुड ह्यूमर वाला हिपोथेसिस था, तो ये जो गुड ह्यूमर वाला जो हिपोथेसिस है वो किस तरह से आपका डिस्प्रूव किया गया। ठीक है, तो लेटर ऑन, अ, जैसे कि हमने अभी थोड़ी देर पहले बात की लुइस पाश्चर और रॉबर्ट कोच, उसी तरह से एक और साइंटिस्ट आए जिनका नाम था विलियम हार्वी। ठीक है ना, तो इन विलियम हार्वी ने क्या किया था, जो सर्कुलेटरी सिस्टम था, जो बॉडी का आपका क्या था, जो सर्कुलेटरी सिस्टम था, उसको उन्होंने क्या कर लिया, डिस्कवर कर लिया। So he has discovered the blood circulation. Okay, तो जैसे उन्होंने जो है ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम को यहाँ पर क्या किया, डिस्कवर किया, तो उन्होंने जो ये ब्लैक बाइल वाला जो हाइपोथेसिस था या फिर जो येलो फेलगम वगैरह, येलो बाइल फेलगम वगैरह का हाइपोथेसिस था, वो टोटली ही उन्होंने क्या कर दिया, डिसकंटिन्यू कर दिया। ओके, और लेटर ऑन और भी सालों बाद जब धीरे धीरे आपका लेटर ईयर्स में बायोलॉजी में आपका क्या होने लगा, स्टडी होने लगा, तो हमको पता चलने लगा कि जो ह्यूमन का माइंड है, वो ह्यूमन का माइंड आपका क्या होता है, एक्चुअली हर चीज़ को कंट्रोल करता है। तो हमारे बॉडी में जैसे कि आपका क्या है, एंडोक्राइन सिस्टम होता है, जो हम ऑलरेडी क्लास 11 में पढ़ चुके हैं। ओके, या फिर हमारा जो न्यूरल सिस्टम होता है, ठीक है ना, तो इन सबको हमारा माइंड जो है, हमारा जो ब्रेन है, वो क्या करता है बच्चों, कंट्रोल करता है। ओके, और ये जब आपके सही तरीके से अगर ब्रेन आपका क्या हो, इन चीज़ों को कंट्रोल कर रहा है, माइंड अगर कंट्रोल कर रहा है, तो आपका क्या होगा, जो इम्यून सिस्टम है वो प्रॉपरली फंक्शन करेगा। ओके, और जिसके कारण पर्सन क्या रहेगा, हेल्दी रहेगा। तो ये तो हमने देखा कि थोड़ा बहुत हिस्ट्री। ओके, अब हम अगर यहाँ पर देखें कि जो जेनेट जो लोग हैं बीमार पड़ते हैं उसके और क्या-क्या कारण हो सकते हैं। ओके, तो हेल्थ और किन-किन कारणों से आपका यहाँ पर अफेक्टेड हो सकता है, तो डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहला वाला है आपका यहाँ पर जेनेटिक डिसऑर्डर। जेनेटिक डिसऑर्डर क्या होता है, जब कोई एक बच्चा कुछ डेफिशिएंसी के साथ कोई एक चाइल्ड आपका क्या होता है यहाँ पर बॉर्न होता है। डेफिशिएंसी मतलब कि मान लीजिए कि उसको प्रोटीन डेफिशिएंसी के साथ वो, अ, न, हो गया आपका बॉर्न हो गया, फिर उसके लिम्स वगैरह आपके क्या हो गए वहाँ पर अच्छे से डेवलप नहीं हुए, या फिर कुछ डिफेक्ट के साथ, जैसे कि मैं लिम्स वगैरह की बात कर रहा था, आइज़ वगैरह की बात कर रहा था, वो अच्छे से क्या नहीं होता, डेवलप नहीं हो पाता। या फिर मान लीजिए कोई जो चाइल्ड है वो पेरेंट्स में अगर मान लो कि कोई बीमारी है, कोई क्रोमोसोमल डिसऑर्डर वगैरह है, वो भी आपका क्या हो रहा है यहाँ पर इनहेरिट हो रहा है पेरेंट्स से ऑफस्प्रिंग में। तो उन सब के कारण भी एक पर्सन लाइफ टाइम क्या रह सकता है, आपका डिजीज रह सकता है। फिर हम लोग लेटर ऑन यहाँ पर बात करेंगे, जैसे कि हम लोग बात करेंगे इन्फेक्शंस के बारे में, ठीक है ना। तो इन्फेक्शंस के कारण भी हम जानते हैं कि पर्सन जो है डिजीज़ होता है या फिर उसको बीमार होता है। तो ये चीज़ भी हम लोग डिस्कस में डिटेल में करेंगे अभी थोड़ी देर बाद ही इस चैप्टर में लेटर ऑन, जैसे कि वायरल इन्फेक्शन, प्रोटोजोअन इन्फेक्शन हो गया, हेलमिंथिक हो गया, फंगाई हो गया, तो जो मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ। और फिर एक और कारण है जिसके कारण जो एक पर्सन आपका क्या रहता है, बीमार हो सकता है, that is the life style. अगर मान लीजिए कोई पर्सन जो है प्रॉपर जो है आपका वेल हाइजीन मेंटेन नहीं कर रहा है फूड और वाटर में, तो वो बीमार पड़ सकता है बच्चा, है कि नहीं। और अगर नेक्स्ट हम लोग यहाँ पर देखें वो रेस्ट नहीं ले रहा है, उसका प्रॉपरली जो है स्लीपिंग का जो आपका क्या है टाइम टेबल है गड़बड़ा रहा है, तो उसका एंडोक्राइन सिस्टम अच्छे से काम नहीं करेगा, नर्वस सिस्टम अच्छे से काम नहीं करेगा, है ना। तो जिसके कारण आपका क्या होगा, अपना हेल्थ मेंटेन नहीं कर पाएगा, ठीक है। और कुछ हैबिट्स वगैरह भी होते हैं जिनके बारे में हम डिस्कस करेंगे जो एक पर्सन के हेल्थ को ख़राब कर सकते हैं, ओके। तो हम आगे देखेंगे अब हमारा जो चैप्टर है ये हमको क्या कहता है, तो लेट्स डिस्कस। तो आगे अगर हम यहाँ पर देखें कि हेल्थ, हेल्थ को एक्चुअली आपका क्या माना जाता है, इसका जो है डेफिनेशन वगैरह क्या दे के रखा हुआ है, ठीक है ना। तो सबसे पहले हेल्थ, जैसा कि हमने पहले बात की थी कि ये जो खाली बीमार, एब्सेंस ऑफ डिजीज़, खाली एक पर्सन में बीमार ना होना मतलब एक पर्सन जो बैक्टीरिया से इन्फेक्टेड नहीं है, वायरस से इन्फेक्टेड नहीं है, हम ये नहीं कह सकते कि वो पर्सन हेल्दी है। उस पर्सन को ओबिसिटी हो सकता है, ओके ना, उसको हाई ब्लड प्रेशर हो सकता है आपका, उसको डायबिटीज़ वगैरह हो सकता है। तो यहाँ पर हम हेल्थ को फिर कैसे डिफाइन करेंगे बच्चों? तो हेल्थ को यहाँ पर हम कैसे डिफाइन करेंगे, जो आपका हेल्थ होता है उसमें complete physical, mental and social wellbeing, ये तीनों चीज़ें मेंटेन होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जैसे कि फिजिकल वेलबींग के बारे में हमने डिस्कस किया था, जो पर्सन है उसको क्या होना पड़ेगा बच्चों, उसका जो फिजिक है, उसके जो बॉडी में जो भी ऑर्गन सिस्टम वगैरह है, एवरीथिंग उसको क्या करना पड़ेगा, प्रॉपरली काम करना पड़ेगा, उसका लोकोमोशन पर्सन को प्रॉपरली करना आना पड़ेगा, ठीक है ना। तो वो फिजिकली हेल्दी होना पड़ेगा। मेंटली, जो मेंटली है ये बार बार मेंशन हो रहा है यहाँ पर, तो मेंटली भी पर्सन को यहाँ पर क्या होना पड़ेगा बच्चों, स्टेबल होना पड़ेगा। अगर मेंटली स्टेबल ना हुआ तो हम बार बार इस बात को डिस्कस कर चुके हैं कि उसके नर्वस सिस्टम पे इफेक्ट पड़ेगा, उसके एंडोक्राइन सिस्टम पे इफेक्ट पड़ेगा और वो लेटर पर्सन क्या नहीं कर पाएगा, इम्यूनिटी को मेंटेन नहीं कर पाएगा। फिर आते हैं सोशल वेलबींग की तरफ। तो पर्सन को क्या होना पड़ेगा, मेंटली स्टेबल होने के लिए सोशली भी पर्सन को क्या होना पड़ेगा, स्टेबल होना पड़ेगा। मान लो कोई पर्सन जो है चिड़चिड़ा रहता है, एनी टाइम स्ट्रेस्ड आउट रहता है, डिप्रेस्ड रहता है, या फिर बहुत ज़्यादा एंशियस है, तो उस टाइम पे भी जो उसका जो मेंटल स्टेट है वो अच्छे से काम नहीं करेगा और उसका इम्यूनिटी मेंटेन नहीं हो पाएगा बच्चों, ओके।
और अगर गुड हेल्थ यहाँ पर मेंटेन कर दिया जाए या फिर कोई पर्सन हेल्दी रहा तो उसके क्या बेनिफिट है? तो कोई पर्सन जब हेल्दी होता है तो उसका प्रोडक्टिविटी बढ़ता है बच्चों, उससे इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी आती है। जैसे कि अगर हम बात कर ले, एक पर्सन है जो रोज़ ऑफिस जाता है, अगर उसका हेल्थ ख़राब रहने लगे तो क्या वो रोज़ ऑफिस जा पाएगा? रोज़ ऑफिस नहीं जा पाएगा तो क्या वो इनकम कर पाएगा? नहीं। अगर पूरे देश के लोग अगर बीमार रहने लगे तो क्या होगा? क्या देश चलेगा? देश में क्या इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी आएगी? नहीं आएगी। वैसे ही अगर हम लोग आप लोग की बात कर लें, आप स्टूडेंट्स की अगर हम लोग यहाँ पे बात कर लें, तो अगर आप स्टूडेंट लोग हेल्दी रहोगे तो आप लोग क्या कर पाओगे? आप लोग प्रोडक्टिव रहोगे। अगर आप लोग प्रोडक्टिव रहोगे तो क्या कर पाओगे बच्चों? यहाँ पर प्रोडक्टिव रहोगे तो आप लोग बहुत देर तक स्टडी कर पाओगे, है कि नहीं? चीज़ें अच्छे से समझ में आएंगी आप लोगों को। तो इसीलिए पर्सन को क्या रहना चाहिए? हेल्दी रहना चाहिए यहाँ पर, ओके। और जब कोई पर्सन हेल्दी रहता है तो क्या होता है? It increases the longevity of people and reduces longevity. मतलब क्या होता है बच्चों कि वो पर्सन का जो लाइफ स्पैन है वो बढ़ जाएगा अगर वो हेल्दी रहेगा तो। जो पर्सन वैसे भी हेल्दी नहीं होता, आप लोगों को पता होगा, वो ज़्यादा दिन आपका सर्वाइव नहीं कर पाएगा। और उसके अलावा जो reduces infant and maternal mortality rate, मतलब कि it will be reducing the infant mortality rate. Infant mortality rate का मतलब होता है बच्चों कि जो पहले या फिर आज के जब पहले एक्चुअली इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट मतलब जो बच्चा पैदा हो रहा है नया नया उसका डेथ, या फिर मैटरनल मोर्टेलिटी रेट मतलब कि एम एम आर, ओके। तो maternal mortality rate is M M R, मतलब जो बर्थ देने वाली मदर है तो इनका बहुत सारे इन्फेक्शंस के कारण या फिर बहुत, अ, सेवरल अदर रीजन्स के कारण का डेथ होता था। लेकिन पर्सन जैसे जैसे हेल्थ को मेंटेन करते रहे इन सालों में, तो इनमें भी, इनके डेथ में भी अभी बहुत ज़्यादा डिक्लाइन हमको नज़र आने लगा है। तो ये सब हम अचीव इसीलिए कर पाए हैं बच्चों क्योंकि हमने क्या किया है यहाँ पर गुड हेल्थ को मेंटेन किया है, ओके। अब यहाँ पर NCERT हमको ये वाला जो पैराग्राफ है, इस पैराग्राफ में NCERT हमको समझाने की कोशिश कर रहा है यहाँ पर कि जो आपका एक गुड हेल्थ है उसको कैसे मेंटेन किया जाए। तो हम लोग समझने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पर गुड हेल्थ को हम लोग कैसे मेंटेन करेंगे, सारी चीज़ें आप लोग पढ़ के आए हो बच्चों। जैसे कि सबसे पहले यहाँ पर क्या हो गया, बैलेंस डाइट। बैलेंस डाइट मतलब कि proper proportion of the nutrients, okay. Protein हो गया आपका, फिर कार्बोहाइड्रेट हो गया, एवरीथिंग, जिसके कारण जो बॉडी को जो है एडिक्वेट अमाउंट ऑफ एनर्जी मिलता रहे। ऐसा ना हो कि अंडर नरिश्ड हो पर्सन या फिर ऐसा ना हो कि ओवर नरिश्ड हो, जिससे कि पर्सन का क्या हो जाएगा, वेट धीरे धीरे बढ़ने लगेगा। तो बैलेंस डाइट होना ज़रूरी है। पर्सनल हाइजीन, पर्सनल हाइजीन का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है स्टूडेंट्स। तो पर्सनल हाइजीन से जो है पर्सन बैक्टीरिया, वायरस या फिर बहुत सारे पैथोजन से बचा रहता है आपका। उसको क्लीन क्लोथ्स वगैरह या फिर जो है बाथिंग वाथिंग रेगुलर प्रैक्टिस करना चाहिए, ओके। या फिर जो भी अपने सराउंडिंग्स में गंदगी नहीं करनी चाहिए। रेगुलर एक्सरसाइज हो गया जिससे कि बॉडी एक्सेस कैलोरी वगैरह बर्न कर दे आपका, ओके।
नेक्स्ट, और भी यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें हैं जिससे कि एक पर्सन गुड हेल्थ को मेंटेन कर सकता है, जैसे कि योगा प्रैक्टिस कर सकते हैं, ठीक है ना। तो yoga practice since the immemorial to achieve the physical and mental health, okay. तो योगा से आपका क्या होता है, फिजिकल हेल्थ तो मेंटेन होता ही है, लेकिन योगा को एक मेडिटेशन भी माना जाता है बच्चों, जिससे कि पर्सन का क्या होता है, मेंटल हेल्थ भी स्टेबल रहता है। उसके अलावा और कौन-कौन से हो सकते हैं NCERT और हमको क्या-क्या कह रहा है यहाँ पर, तो उन्होंने कहा है कि यहाँ पर डिजीजेस के बारे में अवेयरनेस होना चाहिए। सिंपल सा एग्जांपल देता हूँ, जैसे कि पहले के ज़माने में लोगों को पता नहीं था कि मलेरिया कैसे होता है, ठीक है ना, तो लोगों को पता नहीं था, अब तो लोग इन्फेक्टेड होते थे, लेकिन अब लोगों को पता है, अवेयरनेस है, ठीक है ना, कि पानी वानी यहाँ पर घर में जमा होने नहीं देना है। अगर हम रात को सोते हैं तो विंडोज़ क्लोज होनी चाहिए, मॉस्किटो नेट यूज़ करना चाहिए या फिर मॉस्किटो रेपेलेंट वगैरह यूज़ करना चाहिए, जिससे कि डिजीज़ का चांसेस वहाँ पर कम हो जाएगा। और फिर इन्होंने क्या कहा है, जैसे कि यहाँ पर proper disposal of the waste, waste को प्रॉपरली डिस्पोज करना चाहिए, जैसे हॉस्पिटल के वेस्ट वगैरह हो गए या फिर हम्म, कोई भी ऐसा एरिया हो गया जहाँ पर कॉन्टामिनेशन वगैरह ज़्यादा है तो वहाँ से लोगों को दूर रहना चाहिए। तो वेस्ट वगैरह जो है प्रॉपरली आपका वहाँ पर डिस्पोज होना ज़रूरी है, नहीं तो वो क्या करेंगे, जो भी वेस्ट वगैरह है अगर आप प्रॉपरली उसको डिस्पोज नहीं कर रहे हो तो अगर उसमें कुछ कॉन्टामिनेशन है, उसमें कुछ अगर आपका मान लो डिजीज़ कॉजिंग पैथोजन वगैरह है तो वो दूसरे पर्सन के कॉन्टैक्ट में आ सकता है और वो इन्फेक्टेड हो जाएगा। कंट्रोल ऑफ वेक्टर, जैसे कि मॉस्किटो वगैरह के वेक्टर के बारे, जैसे कि मलेरिया के वेक्टर के बारे में अगर हम बात करें मॉस्किटो, तो वो वेक्टर का काम करते हैं। वेक्टर मतलब क्या होता है बच्चों, जो डिजीज़ को एक पर्सन से दूसरे पर्सन में आपका कैरी करके लेके जाते हैं, दो हज़ार वेक्टर, तो उनका कंट्रोल करना ज़रूरी है यहाँ पर। और अगर हम बात करें और क्या-क्या ज़रूरी होगा हमको यहाँ पर, ठीक है ना, तो hygienic food and water resource are necessary for achieving good health. तो फूड एंड वाटर रिसोर्स को हमको हमेशा क्या करना चाहिए, क्लीन रखना चाहिए ताकि वहाँ से कॉन्टामिनेशन ना हो। और ये जो फूड और वाटर होता है इनसे ही बहुत ज़्यादा आपका क्या होता है, डिजीजेस फैलती हैं। कैसे फैलती हैं इनसे, तो मैं बता दूं इनसे डिजीजेस कैसे फैलती हैं आपकी। एक्चुअली में आपका क्या होता है कि जो फूड और जो वाटर होता है एक्चुअली, अगर मेनली मान ले फूड तो सोर्स ऑफ एनर्जी है, तो हम अगर कोई खाना वगैरह अगर खुला रखे हुए हैं तो वहाँ पर कोई भी फंगाई आके ग्रो कर जाता है या फिर कोई बैक्टीरिया आके ग्रो कर जाता है आपका। लेटर ऑन अगर हम उस फूड को खा लें तो उस कारण से आपका क्या होता है, पर्सन जो है बीमार पड़ सकता है। तो आगे की तरफ हम और डिस्कस करेंगे NCERT हमको क्या कह रहा है। तो NCERT जो है, ये जो पैराग्राफ है यहाँ पर, इंट्रोडक्शन का जो लास्ट वाला पैराग्राफ है, तो इस पैराग्राफ में ये हमको कह रहा है कि जब <clears throat> Functioning of one or more organ or organ system of the body is adversely affected, characterized by the various signs and symptoms, we call that we are not healthy. मतलब कि अगर हमारे बॉडी का कोई एक ऑर्गन या फिर पूरा का पूरा ऑर्गन सिस्टम वो अच्छे से काम नहीं कर रहा है और उसमें हमको क्या नज़र आ रहा है, कुछ मतलब एडवर्सली अफेक्टेड, मतलब कि अच्छे से काम नहीं कर रहा है, and various signs and symptoms हमको नजर आएंगे, जैसे कि गैस्ट्रिक होता है लोगों को, या फिर वॉमिटिंग वगैरह होता है आपका, या फिर नर्व इरिटेबिलिटी होता है, या फिर पर्सन को अच्छे से दिख नहीं रहा है, तो ये सब साइंस एंड सिम्टम्स वगैरह हो गए, तो जिससे हमको पता चलता है कि जो यहाँ पर पर्सन है वो बीमार है। अब बीमारी कितने तरह के होते हैं, तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बीमारी जो होते हैं आपके दो तरह के होते हैं, एक होता है इन्फेक्शियस और दूसरा होता है नॉन इन्फेक्शियस। ओके, तो नॉन इन्फेक्शियस डिजीज़ आपका क्या होता है, जैसे कि जो एक पर्सन से दूसरे पर्सन में आपका नहीं फैलता है उनको हम लोग नॉन इन्फेक्शियस डिजीज़ कहते हैं। जैसे कि यहाँ पर एक कैंसर हो गया एग्जांपल नॉन इन्फेक्शियस डिजीज़ का, तो ये एक पर्सन से दूसरे पर्सन में ट्रांसमिट नहीं होती हैं। और दूसरे डिजीजेस आपके यहाँ पर हो गए इन्फेक्शियस डिजीजेस, जो एक पर्सन से दूसरे पर्सन में आपका क्या होते हैं, ईजिली ट्रांसमिट हो जाती हैं, तो इनको हम लोग इन्फेक्शियस डिजीज़ कहते हैं। ओके, तो इतना ही है इस चैप्टर के इंट्रोडक्शन वाले पार्ट में बच्चों। तो इस चैप्टर के इंट्रोडक्शन से पहले भी तो बाकी जो है आपका यहाँ पर से जो आपको दिख रहा है ये कॉमन डिजीजेस इन ह्यूमंस, तो ये हम लोग अगले लेक्चर में पढ़ेंगे जब मैं इसका वीडियो लेक्चर बना दूंगा। ओके, और हम लोग यहाँ पर अगर, अ, डिस्कस करने की कोशिश करें फिर से कि इस पार्ट से जो है आपको कौन-कौन से क्वेश्चंस आ सकते हैं, ठीक है ना। तो इस पार्ट से जो है बच्चों कुछ कुछ क्वेश्चंस पूछे जा चुके हैं ऑलरेडी। तो मैं आपको जैसे कि बता दूं कि यहाँ पर जो विलियम हार्वी का जो एक्सपेरिमेंट है जिन्होंने सर्कुलेशन डिस्कवर किया था, यहाँ से क्वेश्चन ऑलरेडी आ चुका है। अगर आप लोग प्रैक्टिस करोगे तो इस पार्ट से आपको क्वेश्चन मिल जाएगा, ठीक है ना। और आपको यहाँ से क्वेश्चन दोबारा पूछा जा सकता है कि ये जो गुड ह्यूमर्स, ये जो गुड ह्यूमर्स वाला जो आपका क्या है, ये किसने, ये हिपोथेसिस किसने दिया था, तो ये क्वेश्चन आ सकता है। तो ये हिपोक्रेट्स ने आपका दिया था, यहाँ से क्वेश्चन बनता है आपका। ओके, तो ख्याल रखिएगा मैं जहाँ जहाँ से बोल रहा हूँ क्वेश्चन। और आप लोगों को पूछा जा सकता है कि यहाँ पर जेनेटिक डिसऑर्डर के ऊपर भी क्वेश्चन आ सकता है, तो इसके लिए डिटेल्स में हम लोग लेटर ऑन पढ़ लेंगे, ठीक है ना स्टूडेंट्स। तो इस पार्ट से यही आपका क्या है, हम्म, इस पार्ट से यही इंपॉर्टेंट है आप लोगों का। तो लेटर ऑन अगले लेक्चर में हम लोग क्या करेंगे यहाँ पर कि इसके बाद वाला जो भी है टॉपिक उसको चैप्टर का डिस्कस करना स्टार्ट कर देंगे। Okay students, then till then आप लोग भी अपने किताब से इसको पढ़ लीजिए और कोई भी अगर, अ, डाउट वगैरह है तो वहाँ से आप लोग मुझे कमेंट करके बताना। Thank you everybody, have a nice day.